नमस्कार दोस्तों आज मैं आपने वीडियो के जरे आपको बताने जारी हूं कि मर्दान सकती बढ़ाने से लेकर चैरे के फिम्पल आटाने तक हर इलाज करता है अंजीर प्यारे दोस्तों अंजीर एक ऐसा ड्राइब फूट्स है जिसका उप्योग बहुत कम लोग करते हैं अधिकतर लोगों को काजू बदाम जैसे ड्राइब फूट्स खाते ही देखा गया होगा लेकिन अंजीर के चमतकारी गुनों के बारे में किसी को कुछ खास पता नहीं होत आज हम आपको अंजीर के कुछ ऐसे गुन बताने जाने जिनको जानकर आप आश्चर चकीत हो जाएंगे और इसका सेवन करने के लिए मजबूर हो जाएंगे अंजीर के फायदे इस प्रकार है मरदाना सक्ती बढ़ाएं यदि आप रोमांस करते हुए जल्दी ठक जाते हैं और अपनी मरदाना सक्ती को बढ़ाना चाहते हैं तो अंजीर इसके लिए बहतरे इन चीज है तीन अंजीर रोज सुबह पानी में भी गोदे आब इने रात को 200 ml दूद में डाल करके उबाले इस अंजीर वाले दूद को रात को सोने से पहले पीले यदि समश्य अदि गंबीर हो तो आप ये उपाये दिन में दो बार भी उप्योग में ला सकते हैं यानि कि सुबह और रात के समय इसके रोजाना उप्योग से मरदाना शक्ति में काफी जाफा होता है यानि बढ़ोतरी होती है चहरे के पिंपल 13-14 वर्स की उम्र का अकड़ा पार करते ही पिंपल की समश्य होने लगती है इन पिंपल से छुटकार पाने के लिए या उपाय करे रात को दो ऐसा रोजाना करने से सरीर का खुन साफ होता है और चहरे से पिंपल की समश्य हो जाती है शरीर में हो गाट यदि आपको सरीर के किसी हिसे पर गाट है तो अंजीर का पानी बिगो का रग दे तो अंजीर को पानी में बिगो का रग दे इसके बाद इसे मिकसर में पेस्ट कर और दस पिस्ता रात में पानी में भी गो दे सुबह इन्हें पानी में से निकालने और बदाम में पिस्ता की छिलके उतार ले अब इन्हें सुबह खाली पेट खाले ऐसा रोजानक करने से मेमोरी पावर तो बढ़ती है साथ ही ब्लड प्रेशन नियंत्रन में रहता है और खाली पेट दो अंजीर खा सकते हैं प्यारे दोस्तों डाइबटीज के मरीज अपने डॉक्टर की सला के बाद ही अंजीर का सेवन करें एक समाने व्यक्ति एक बार में ज्यादा से ज्यादा चार अंजीर खा सकता है उमीद करती हूँ कि आप इसका प्रयोग करके अपनी नमस्या से निजाद पाएंगे त्यारे दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें नमस्कार दोस्तों जय हिंद